Very good morning, kids. I know that everyone is waiting for the answer key as well as the result. My dear students, 31st को आंसर की डिक्लेयर होनी थी एनटीए से, बट इट्स गेटिंग लेट। और जब भी कोई चीज़ अपने किए हुए प्रोमिसेस से लेट होती है तो नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस अराइजेस। और बात एकदम साफ है, हर कोई बच्चा सिर्फ मुझसे ही नहीं, हर चैनल पे एक ही क्वेश्चन पूछ रहा है, सर ऑफिशियल आंसर की कब रिलीज़ होगी, कब हमारी रिजल्ट्स को डिक्लेयर किया जाएगा। माय डियर स्टूडेंट्स, आपने देखा Ganganagar, Bijnor, number of places, आपने देखा बहुत इनविजिलेशन के टाइम में ड्यूरिंग इनविजिलेशन इनविजिलेटर्स ने बहुत सी मिस्टेक्स की और हर बारी कुछ ऐसा होता है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, मुझे लगता है कि वो अभी इतनी जल्दी रिज़ल्ट डिक्लेयर करने वाले नहीं हैं। डेफिनेटली पहले इन बच्चों का exam means better to say re exam कब होगा उसके बारे में प्लानिंग चल रही होगी। और हमेशा ही एनटीए किसी न किसी मुसीबत में रहती है। फिर से इस बार कई मुसीबतें हैं एनटीए के सामने, कुछ हमें दिखाई पड़ती हैं, कुछ नहीं दिखाई पड़ती हैं। तो डेफिनेटली इसमें मसला इस बात का नहीं है कि आंसर की, क्योंकि आंसर की देने का मतलब बोनस की बात करना, और ऐसा नहीं कि बहुत प्लेन आंसर की इस बार है, बहुत सारी एरर्स के साथ इस बार पेपर आया। तो एनटीए को कुछ काबिलियत दिखानी चाहिए। क्या सारे बच्चे जो एग्ज़ाम दे रहे हैं वही काबिल होने चाहिए? और जब बच्चे एग्ज़ाम में काबिल होने चाहिए तो एटलीस्ट आप तो काबिल होने चाहिए। The governing body, the examination body, those who are making papers, they must take care of how to make the errorless paper. अब बच्चा लोग, हर किसी का क्वेश्चन इस समय यही है, कब फाइनल, क्योंकि बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस ने ज़रूर आंसर्स दिए हैं, आंसर की दी है, बट जब तक एक ऑफिशियल एनटीए की तरफ से ऑफिशियल की नहीं आती, definitely number of things are there, बहुत डिलेमा, बहुत केओस बना रहता है। तो लेट्स सी, मुझे लगता है नहीं कि आज या कल में आएगी, कुछ वक्त लगेगा और रिज़ल्ट बनाने में तो वक्त लगना ही लगना है। लेट्स सी क्या करता है NTA. All the best my dear students.